नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर एक बार फिर से। आपके प्यार और आपके ट्रस्ट के लिए गाइस तहे दिल से शुक्रिया। आज हम हाजिर हैं फिर से एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर के गाइस, जिसमें हम लोग आपको B.Ed 2nd year के बारे में पढ़ाना हम शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम फर्स्ट पेपर की तैयारी करेंगे। हमारा फर्स्ट पेपर है नॉलेज एंड करिकुलम, और जो कि 2023 में जो exams होने वाले हैं उसके लिए ये काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है। ठीक है, तो आज हम इसमें करेंगे meaning of knowledge and sources of knowledge, यानी कि ज्ञान का अर्थ क्या होता है और ज्ञान के स्रोत क्या होते हैं। ठीक है, मतलब नॉलेज होती क्या है, नॉलेज मीन्स क्या, नॉलेज मीन्स टू नो और टू बी अवेयर समथिंग, यानी कि किसी भी चीज़ के बारे में जानना ही क्या कहलाता है, नॉलेज कहलाता है, या फिर किसी चीज़ के बारे में अवेयर होना, ठीक है, समझना किसी चीज़ को। इसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं गाइस, देखिए इसको हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, it is defined as facts. ठीक है, ये कैसे डिफाइन किया जा सकता है, defined as facts, information and skills through experience और एजुकेशन। यानी कि नॉलेज हमें कैसे मिल सकती है, कोई भी फैक्ट है, फैक्चुअल थिंग है, उसके हिसाब से मिल सकती है। कोई हमें जानकारी इंफॉर्मेशन देता है तो वो भी नॉलेज ही कहलाता है। किसी भी चीज़ की हमें जब कोई चीज़ की जानकारी मिलती है तो वो क्या कहलाती है, नॉलेज। जैसे अब आपको मैं पढ़ा रही हूँ तो ये भी आप ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं मुझसे, ठीक है, मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ, किसके बारे में दे रही हूँ, आपकी स्टडी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। और स्किल्स थ्रू एक्सपीरियंस और एजुकेशन, और क्या जो हम स्किल्स एक्वायर करते हैं, स्किल्स प्राप्त करते हैं एजुकेशन के थ्रू या फिर अपने एक्सपीरियंस के थ्रू, ठीक है, वो भी क्या कहलाती है, नॉलेज कहलाती है। तो knowledge is related with facts, information and skills through experience और एजुकेशन। और ये कहाँ कहाँ अप्लाई होती है, it applies to facts और ideas acquired by study, investigation, observation और एक्सपीरियंस। हम जब ज्ञान प्राप्त करते हैं तो हम कहाँ कहाँ से प्राप्त करते हैं, हम कोई चीज़ पढ़ते हैं तो हमें नॉलेज मिलती है, हम किसी चीज़ का एक्सपीरियंस करते हैं खुद से। मान लो आपने कुकिंग की रेसिपी जो है वो सीख ली, उसके बाद आपने जब कुकिंग करना शुरू किया, एक्सपीरियंस किया, खुद से स्किल एक्वायर की, वो that is called knowledge. ठीक है, और उसके बाद आपने जैसे मान लो कोई आपको सिखा रहा है तो उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं तो वो भी क्या कहलाती है, नॉलेज कहलाती है। ठीक है, तो इस तरह से ज्ञान है। ये ज्ञान का अर्थ क्या होता है हिंदी में अगर हम देखें तो ज्ञान का अर्थ है किसी चीज को जानना, इसे अनुभव या शिक्षा के माध्यम से। मतलब कोई ना कोई माध्यम तो होगा जिसके थ्रू हम सीखेंगे, तो क्या होगा वो माध्यम, अनुभव होगा हमारा या हमारी शिक्षा होगी। उसके माध्यम से हम क्या करेंगे, अपने तथ्य, सूचना और कौशल के रूप में उसको परिभाषित करेंगे। ठीक है, जो भी हम सीखेंगे वो या तो फैक्चुअल नॉलेज होगी या आपकी स्किलफुल नॉलेज होगी या फिर आपकी इंफॉर्मेशन से रिलेटेड नॉलेज। मतलब ये सारा का सारा जो है वो ज्ञान कहलाता है। यह किससे हमें कहाँ कहाँ लागू होता है, अध्ययन, जांच, अवलोकन या अनुभव द्वारा प्राप्त तथ्यों और विचारों पर लागू होता है, जैसे कि मैंने अभी आपको ऊपर बताया है। ठीक है, तो ज्ञान का अर्थ देखिए, जब हम ज्ञान का अर्थ समझ लेते हैं तो उसी में से मैं आपको बार-बार बताती हूँ कि जब हमें एक मीनिंग क्लियर हो जाता है तो उसके बाद हमें एक फ्रेमवर्क तैयार हो जाता है। ठीक है, कि हम इसमें से ही हम फीचर्स निकाल सकते हैं, इसमें से हम विशेषताएं निकाल सकते हैं, इसमें से हम जो है इसके डिफाइन भी कर सकते हैं अपने आप से अगर कोशिश करें तो, क्योंकि हम लोग कौन से लेवल पर पहुंच चुके हैं, आप लोग कौन से लेवल पर हैं, रिफ्लेक्टिव लेवल पर हैं, आप अपने आप सोच के भी जो है बना सकते हैं। आपको थोड़ा सा हिंट ही चाहिए होता है, वो हम आपको देने की कोशिश करते हैं। तो देखिए इसमें आगे है आपका डेफिनेशन हम करेंगे। अब देखिए डेफिनेशंस जो हैं वो हमने बहुत ही सिलेक्टेड नि-, निकाली हैं ताकि बच्चों को इजीली लर्न हो जाए। हम जो भी पढ़ाते हैं वो आपको कोशिश करते हैं कि आप हमारा लेक्चर को समझ के, मतलब सुनकर ही आपको याद हो जाए, आपके माइंड में फिट हो जाए, ऐसा हम कोशिश करते हैं। तो देखिए इसमें जो हमने डेफिनेशंस आपको दी हैं, दो डेफिनेशन आप याद करके जाइए। अकॉर्डिंग टू स्पेंसर, ठीक है, स्पेंसर के according knowledge is a complete unified system of thought, ठीक है। अब इसके अर्थ को समझिए, इसकी गंभीरता को समझिए। वो क्या कह रहा है कि ज्ञान क्या है? ज्ञान विचार की एक पूर्ण एकीकृत प्रणाली है। जब भी हम कोई चीज सीखते हैं तो हमारा का पूरा, पूरा का पूरा यूनिफाइड सिस्टम होता है, तब हम सीखते हैं। जब हम पूरे एकाग्र होते हैं, जब जैसे आप एग्जाम में लिखते हो तो आपको कैसे याद आ जाता है सब कुछ, आपका एक एकीकृत प्रणाली के थ्रू ही जो है वो आपका ज्ञान उठता है, है ना, विचार उठते हैं। जब विचारों का एकीकृत फॉर्म बनता है तो हमारा ज्ञान बनता है। तो ज्ञान विचार की एक पूर्ण एकीकृत प्रणाली है, ये किसने बोला था? स्पेंसर ने बोला था। बहुत अच्छी डेफिनेशन है ये, इसको आप याद करके जाइएगा। ज्ञान विचार की एक पूर्ण मतलब कि एकीकृत प्रणाली है, इंटीग्रेटेड सिस्टम है, ठीक है। इसके बाद हमारा जो है भारतीयों के अनुसार है, मतलब हम भारतीयों ने जो है ज्ञान की क्या परिभाषा दी है, knowledge is named as vidya, ठीक है। नॉलेज को क्या बोला जाता है? विद्या बोला जाता है। Knowledge is named as vidya, और इसमें वास्तविकता, ठीक है, it involves effects about reality and cognitive changes as well, ठीक है। इसमें क्या-क्या शामिल किया जाता है आपका? इसमें वास्तविकता और संज्ञानात्मक परिवर्तनों के बारे में भी तथ्य शामिल किए जाते हैं, ठीक है। इसमें वास्तविकता और संज्ञानात्मक परिवर्तनों के बारे में भी तथ्य शामिल किए जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल क्या है, देखो मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल पुट किया है कि you need a recipe to bake cake, ठीक है, और you need to prepare a lesson before going to teach someone, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है आपका जो है वो नॉलेज कहलाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए अब हम आपको मैं देखिए साथ साथ मैं जो है इन्फो देना चाहती हूँ कि जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम लोगों ने पढ़ाने का श्रृंखला तो शुरू कर दिया है, लेकिन इसके साथ साथ हमने एक इनोवेशन किया था जिसमें हमारे बच्चों ने बहुत सारे कमेंट करके हमें बोला था कि मैम कुछ ऐसा हो कि हमें रेडीमेड नोट्स मिल जाएं, तो उसके लिए हम लोगों ने एक ऐप बनाई है जिसमें हमारा जो लिंक है वो मैं आपको साथ शेयर कर दूंगी, ठीक है। ये है W W dot A S S B education dot com. इसमें देखिए पूरा का पूरा आपको अच्छे से जो है बताया जाएगा, नोट्स वगैरह अवेलेबल कराए जाएंगे, पीडीएफ फॉर्म में आपके रहेंगे। इसको आप जो है रेडी टू रीड है, ठीक है, आपको कुछ नहीं करना, जस्ट एक जैसे इसमें देखिए ये दिया हुआ है असेसमेंट फॉर लर्निंग का है, creating an inclusive school, gender school, ये सारे आपके सेकेंड ईयर के जितने भी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं, हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, वो इस पर जा करके देखिए मैंने बता रखा है कैसे हमारी वेबसाइट पे जाएंगे आप लोग, W W W dot A S S B education dot com, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इस वेबसाइट पे जाएंगे और उसके बाद जाने के बाद ये एक साइट ओपन हो जाएगी और साइट ओपन होने के बाद ये सारा का सारा आपका जो है डाटा आ जाएगा। इसमें आपके सारे पेपर्स जो हैं वो बिल्कुल आपको सॉल्व जो है दिया, नोट्स बना कर दिए गए हैं ताकि आप लोगों को बच्चों कोई भी किसी भी तरह की दिक्कत ना हो। क्या होता है आजकल की डिजिटलाइजेशन का युग है, तो सब बच्चे जो हैं वो चाहते हैं कि उनको कहीं ना कहीं से रेडी टू रीड नोट्स जो हैं वो मिल जाएं, तो उसका हमने एक प्रयास किया है। आप लोगों के अच्छे मार्क्स दिलाने के लिए हम लोग जो है तत्पर रहते हैं और हम चाहते हैं कि आप अच्छे से अच्छा रिजल्ट स्कोर करें और इस देश का नाम रोशन करें, ठीक है बच्चों। तो इस पर आप ज़रूर विजिट कर लीजिएगा और देखिएगा, ठीक है। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं सोर्सेज ऑफ नॉलेज पे, ठीक है। नॉलेज का मीनिंग मैंने आपको समझा दिया अच्छी तरह से। अब हम करते हैं सोर्सेज ऑफ नॉलेज, मतलब हमें जो ज्ञान है वो किन किन सोर्सेज से प्राप्त होता है। सबसे पहला इसमें देखिए, जब भी आप एग्जाम में जाते हैं और आपको एक क्वेश्चन मिलता है कि what do you understand by knowledge and describe the sources of knowledge, तो इसी तरह से इसी फॉर्मेट में अगर आप लिख कर आते हैं तो 16 में से 15 मार्क्स तो आपके श्योर बनेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से ही हमने अपने नोट्स में भी, जैसे नोट्स जो आपको हम प्रोवाइड कर रहे हैं ऑनलाइन, उसमें भी पूरा इसी तरह से जो है आपको दिया गया। तो हम इसका एक सैंपल ही आपको दिखा रहे हैं। इसमें मीनिंग देंगे हम लोग, आपको डिफाइन देंगे, आपको कुछ भी डेफिनेशंस वगैरह भी जो है ना सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जब आप बुक ओपन करेंगे ना तो आपको कई दस डेफिनेशन मिल जाएंगी, लेकिन आपको तो नहीं पता कौन सी डेफिनेशन इजी टू लर्न है, इजी टू राइट है। तो वो हम लोगों ने पूरा का पूरा रिसर्च करने के बाद ये जो है तैयार किया है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन लिखना है अपना, मीनिंग, फिर डिफाइन, ठीक है बच्चों, और फिर उसके बाद कुछ एग्जाम्पल लाइक दे दो, और उसके बाद आपको ऐसे सोर्सेज ऑफ नॉलेज में डायग्रामेटिकली कोई भी एक फ्लो चार्ट बना करके देखो, ये आपको देखने में कितना अच्छा लग रहा है, सूदिंग लग रहा है। और ये आप जो है ऐसे बनाएंगे तो जो एग्जामिनर है, जो चेकर है, उसको पता चलेगा कि इसको सारे के सारे सोर्सेज पता है और ब्रीफिंग तो इसने दे ही दी होगी, तो वो इसको जो है चेक करेगा। इस डायग्राम के बेस पर आपको जो है वो फुल मार्क्स भी दे सकता है, ठीक है। तो देखिए इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल आपका सोर्सेज ऑफ नॉलेज हम करेंगे। सेंसेस के थ्रू हमें नॉलेज मिलती है, जो हमारे फाइव ऑर्गन, फाइव जो हैं सेंसेस होती हैं, इंद्रियां होती हैं, ज्ञान इंद्रियां, उनसे हमें जो नॉलेज मिलती है। फिर एक्सपेरिमेंटल, फिर इंट्यूशन, फिर अथॉरिटी, रिविलेशन और रीजन, ठीक है। अब हम इसको डिटेल्स में करते हैं। देखिए सेंसेस क्या होती हैं, As we know that we can draw knowledge through five senses, ठीक है, हमारे पास कितनी होती हैं सेंसेस? फाइव होती हैं, ठीक है, इंद्रियां होती हैं हमारी, जैसे कि हमारी आंखें, नंबर वन हमारी इंद्री कौन सी है? आईज हैं। आईज के थ्रू हम जो भी देख करके, अब आप जो नॉलेज प्राप्त कर रहे हैं वो कैसे प्राप्त कर रहे हैं? अपनी आंखों के थ्रू। आप जो है आईज के थ्रू नॉलेज ले रहे हैं, और ईयर्स, ठीक है ना, कान आपके सुन रहे हैं, आंखें आपकी देख रही हैं, ठीक है, तो आईज के थ्रू जो नॉलेज मिलती है, ईयर्स के थ्रू, टेस्ट के थ्रू, ठीक है, मतलब जो हमारी जीभ स्वाद लेती है उसके बाद हम बता सकते हैं, ज्ञान कर सकते हैं। अगर कोई तीखी की तीखी चीज़ खा लेते हैं, सॉरी तीखी चीज़ खाते हैं तो हमें पता चल जाता है, ठीक है, तभी तो हम बता पाते हैं तीखा है, ये मीठा है, ये खट्टा है। फिर टच करके हम बता सकते हैं और स्मेल करके भी हम बता सकते हैं। तो ये सारा का सारा नॉलेज जो भी हमें मिलता है, जैसा कि हम जानते हैं, हम पांच इंद्रियों के माध्यम से ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। तो ज्ञान को प्राप्त करने का साधन बन जाता है सेंसेस के थ्रू जो नॉलेज मिलती है, that is called, ठीक है, नॉलेज थ्रू सेंसेस। इसके बाद हम नेक्स्ट आ जाते हैं, अपना टॉपिक है, नेक्स्ट पॉइंट है एक्सपेरिमेंटेशन, ठीक है, एक्सपेरिमेंट्स कर करके, ठीक है। अब इसमें आप क्या लिखेंगे वो भी हमने आपको समझाया है। As it is true that man can get knowledge while making some experiments and this type of knowledge is verifiable, ठीक है, जैसा कि ये ट्रू है, ये सत्य है कि हम प्रयोग करके जो है आज तक जितना भी रिसर्च हुआ है उसी के थ्रू ही तो हमने सब कुछ पाया है। अगर ये बल्ब का आविष्कार नहीं होता तो हम कैसे जो है बल्ब की रोशनी ले सकते। तो रिसर्च के माध्यम से, एक्सपेरिमेंट्स के माध्यम से जो भी नॉलेज प्राप्त होती है that is called experimentation knowledge. तो इसमें देखिए experiments can be repeated to find out और check out the reliability of some important facts, ठीक है। जैसे मान लीजिए अब किसी ने जो है, पहले देखिए लैपटॉप्स नहीं आते थे, सिर्फ कंप्यूटर बना था, है ना, उसके बाद धीरे धीरे इनोवेशंस होती रही, तो उसके बाद एक्सपेरिमेंट पर एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, फैक्चुअल टेस्ट होते हैं, उसके बाद जो है जो नॉलेज निकल के आती है that is called true knowledge. तो these techniques can be availed in physical and social sciences. तो ये देखिए जैसे अब कोविड की जो वैक्सीन बनाया गया था वो भी जो है एक्सपेरिमेंट्स करने के बाद ही बना था, तो that is called experimental knowledge. फिर जो है देखिए जो अभी हमने दो तरह से सोर्सेज पढ़े हैं आपने, I hope कि आपको समझ आ रहा होगा। फर्स्ट है आपका सेंसेस के थ्रू जो हमें नॉलेज मिलती है, दूसरी हमें एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू नॉलेज मिलती है, तीसरी जो हमें नॉलेज मिलती है इंट्यूशन, जो हमारी इंट्यूशन होती है, हमारी जो इनर जो है ना वॉइस होती है वो जो बताती है इंट्यूशन, तो that is called intuitive knowledge. जैसे कि देखिए this type is, type of knowledge is spontaneous and sudden. ये जो ज्ञान प्राप्त होता है वो अचानक से हमारे मन में आता है, हमें ऐसे इंस्टिंक्ट पैदा होती है, इंट्यूशन पैदा होती है। As it's fact that there is no any kind of involvement of our five senses and our mind, it is said, said to be revealed, but it pertains to certain persons having purity of heart and mind.
As it is true that all persons at different points of time may experience it. इस प्रकार का ज्ञान जो होता है ना वो सहज होता है, अचानक होता है। आपकी इंट्यूशन कई बार होता नहीं है कि मेरी इंट्यूशन कह रही है कि आज तो जो है ना बारिश होगी, मेरी इंट्यूशन कह रही है आज तो ये होगा, है ना। तो ठीक है, तथ्य यह है कि हमारी पांचों इंद्रियों और हमारे मन में किसी भी प्रकार की कोई भागीदारी नहीं, इसे प्रकट कहा जाता है, लेकिन यह कुछ ऐसे व्यक्तियों से संबंधित होती है जिनके दिल और दिमाग शुद्ध होते हैं, ठीक है ना। सिर्फ उन्हीं की इंट्यूशन ही चलती है, माइंड माइंड इट की इंट्यूशन सिर्फ वही उन लोगों की ही हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रहती है जो बोलते हैं कि मैं बोलता हूँ तो सब हो जाता है, ठीक है ना। तो जिनके दिल और दिमाग प्योर होते हैं ना, उनकी इंट्यूशन जो है वो काफ़ी कुछ, अ, जो है मायने रखती है। आपने देखा होगा जो ये एस्ट्रोलॉजर्स वगैरह होते हैं, जितने भी पंडित हैं, ठीक है, इनकी इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रांग होती है, ये देखते ही बता देते हैं कि आपको जो है ये चल रहा है। तो इनको गॉड ने गिफ्ट किया हुआ है, ये इनका दिल दिमाग जो है प्योर होता है, ठीक है। जैसा कि सच है कि सभी व्यक्ति अलग-अलग समय पर इसका अनुभव कर सकते हैं, कर तो सभी व्यक्ति सकते हैं, करना तो सभी के हाथ में होता है, लेकिन अप्लाई किस किस की होती है, जो प्योर होते हैं, ठीक है। इसके बाद है आपका अथॉरिटेटिव नॉलेज, ठीक है। अथॉरिटी से जो हमें नॉलेज प्राप्त होती है, इस प्रकार का ज्ञान एक प्राधिकरण या ज्ञान के एक विशेष क्षेत्र के विशेषज्ञ से आता है। जैसे डॉक्टर है, ठीक है, डॉक्टर जो तुमको नॉलेज दे रहा है that is called authoritative knowledge हो गया, ठीक है। जो आपको कोई भी हेल्थ प्रैक्टिशनर है जो भी नॉलेज प्रोवाइड कर रहा है वो जो है सारी अथॉरिटी से रिलेटेड होती है। इसमें देखिए हम क्या लिख सकते हैं, this type of knowledge comes from an authority और a specialist in a particular field of knowledge, ठीक है। This method involves accepting new ideas because some authority figure states that they are true. These authorities include parents हो गए, मीडिया हो गया, डॉक्टर्स हो गए, गवर्नमेंट हो गया, प्रोफेसर हो गए। तो इनके थ्रू जो भी नॉलेज मिलती है that is called authoritative knowledge, ठीक है। तो अभी तक हमने देखिए कौन-कौन से सोर्सेज से नॉलेज पढ़ लिया है, सेंसेस के थ्रू कर लिया हम लोगों ने, ठीक है ना, और हमने जो अथॉरिटेटिव नॉलेज कर लिया, एक्सपेरिमेंटल नॉलेज कर लिया। इसके बाद हम करेंगे रिविलेशन, ठीक है। अगर आप इसको भी लिखना चाहें रहस्योद्घाटन, जैसे रहस्योद्घाटन होता है, this knowledge is conveyed to man by an external and more powerful agent like God और सुपर पावर, ठीक है। मतलब जो मेटाफिजिकल, मेटा, अ, से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे ग्रंथों से जो हमें नॉलेज प्राप्त होती है, जो कि हमें गॉड से गिफ्टेड जो है नॉलेज होती है, वो कहलाती है रिविलेशन। यानी कि this knowledge is conveyed to man by an external and more powerful agent like God और सुपर पावर से जो हमें नॉलेज मिलती है। This type of knowledge is accepted as universal knowledge, ये सभी मानते हैं इस चीज को, ठीक है।
It is not limited to time and space, ये टाइम और स्पेस से लिमिटेड नहीं होती है। It holds good at all times and at all places. मतलब जो भी हमें ग्रंथों से जो नॉलेज मिलती है, जो महाभारत में जो ये जो गीता का पाठ दिया गया था वो सभी मानते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, है ना। तो कर्म करना हमारे हाथ में होता है और फल देना प्रभु के हाथ में होता है, तो ये सब मानते हैं, यूनिवर्सल नॉलेज है, ठीक है। That is called रहस्योद्घाटन थ्रू नॉलेज जो मिलती है। उसके बाद आप आ जाइए, नेक्स्ट है हमारा लास्ट है रीजन, ठीक है। रीजन क्या है? इस प्रकार का जो ज्ञान होता है, कारण, है ना, ये सबसे बड़ा जो है मन में हमारे जब कारण उठते हैं तो जो हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, इस प्रकार का ज्ञान कल्पना करते हैं, हम सोचते हैं मैथमेटिक्स के सम सॉल्व कर लेते हो, तर्क करने के लिए मन की कार्य प्रणाली, रीजनिंग जो की जाती है, है ना, that is called, अ, जो है रीजनिंग नॉलेज होती है, रिलेटेड विद रीजनिंग। इस प्रकार का ज्ञान जो होता है, this type of knowledge is functioning of mind to imagine, think, reason out, ठीक है। रीजनिंग क्या होता है? Is a mental process, दिमाग का काम होता है, दिमाग वाले बंदे ही जो है वो रीजनिंग कर सकते हैं, जिनका दिमाग फर्टाइल होता है वो अच्छे से कैलकुलेशन वगैरह कर सकते हैं। तो reasoning is a mental process in which one draws out inferences और रिजल्ट्स, ठीक है। Solving particular sum based on algebraic हो गया, ठीक है, जैसे डिडक्टिव रीजनिंग इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। तो इस तरह से जो हमें नॉलेज मिलती है that is called reasoning knowledge, ठीक है। तो अभी हमने देखो, अब आपको क्लियर हो गया होगा और मैं चाहती हूँ कि आपको ये अच्छे से याद भी हो जाए, तो इसको फिर से हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देखिए गाइज, हमने जो है ये पढ़ा था नॉलेज क्या होती है और नॉलेज के सोर्सेज क्या होते हैं। नॉलेज हमने बता दिया आपको, नॉलेज हमें जो है फैक्ट्स के थ्रू, इंफॉर्मेशन के थ्रू, सेल्स स्किल्स के थ्रू मिलती है, ठीक है, ओके। और ये कई तरह की होती है, इसमें हमने डेफिनेशंस की है, किसकी की है, स्पेंसर की की है और इंडियंस के थ्रू किया है। और उसके बाद हमने जो है आपको इसके बारे में बताया था, अपना जो हमारी वेबसाइट है उसको आप ओपन करके आप जितने भी नोट्स प्राप्त करना चाहिए इस तरह से ही आपको बने बनाए नोट्स जो है मिल जाएंगे, वो मैंने बताया। और उसके बाद मैंने आपको सोर्सेज ऑफ नॉलेज के बारे में आज बताया है कि सेंसेस के through, experimental, intuition, authoritative, revelation and आपका, आ, रीजनिंग, ठीक है। तो ये जो नॉलेज के क्या किए हैं, सोर्सेज किए हैं हमने। I hope कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और इसी तरह के और लेक्चर्स के लिए please subscribe our channel and बने रहिएगा हमारे साथ। मिलते हैं फिर अपनी अगली वीडियो में। Till then bye and take care guys, thank you.